Hello everyone and welcome to our channel अपना इंशुरेंस वाला Hello friends आज इस वीडियो में हम बात करेंगे LIC के नए प्लाइन अमरिद बाल योजना के बारे में इस प्लाइन को बताने के साथ मैं आपको इस प्लाइन को उधारन के साथ भी explain करूँगी तो वीडियो को अंतक जरूर देखें जिससे आपको ये प्लाइन अच्छे से समझा सके और इस प्लाइन की पूरी जानकारी आपको मिल सके ऐसा LIC ने अपना ये नया प्लाइन 17 फेबरारी को लांच किया है जिसका नाम है अमरिद बाल प्लाइन LIC के पुराने चाइल प्लाइन जीवन तरूर और चिल्डन मनी बैक प्लाइन से ये प्लाइन कैसे अलग है आए समझते हैं LIC का यह Children Plan Guaranteed Edition वाला प्लान है इसलिए यह LIC के बाकी दोनों प्लान Children Money Back और जीवन तरुन प्लान से थोड़ा अलग है LIC के प्लान जीवन तरुन और Children Money Back में बोनस मिलता है जो की साल के अंत में decide होता है यह बोनस कम या ज्यादा भी हो सकता है LIC के प्लान अमरिदबाल में यह Guaranteed Edition होता है यह Guaranteed Edition Sum Assured के 1000 पर आप 40 रूपीज का होता है जो की fix होता है LIC का अमरिदबाल योजना एक Non-Participating and Non-Linked प्लान है यह प्लान LIC ने खासकर बच्चों की higher education के लिए design किया है जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो उनकी 12th के बाद parents को एक बड़े amount की जरूरत होती है उनके इसी जरूरत को पूरा करने के लिए LIC का अमरिदबाल योजना प्लान बनाया गया है इस प्लान को लेने के लिए बच्चे की age minimum 30 days की है और maximum 13 साल के बच्चे के लिए इसे लिया जा सकता है इस प्लान में minimum sum assured 2 लाग का है और maximum sum assured की कोई limit नहीं है मतलब आप जितना चाहे उतना बड़ा बीमा ले सकते हैं इस प्लान में आप दो तरह की से premium paying का option ले सकते हैं पहला है single premium option जिसमें आपको सिर्फ एक ही बार में पैसा जमा करना होता है दूसरा है limited period paying term जिसमें आपको 5 साल, 6 साल, 7 साल premium जमा करने का option आप चुन सकते हैं limited premium paying option को आप monthly, quarterly, half yearly, yearly का option भी चुन सकते हैं अब बात करते हैं कि आप कितने साल के लिए यानि कितने term के लिए plan ले सकते हैं तो single premium option लेने पर आप 5 साल से लेकर 25 साल तक का term ले सकते हैं मतलब अगर आपने 25 साल का term लिया है तो आपको अभी एक साथ पैसे जमा करने होंगे और 25 साल बाद आपको maturity मिलेगी अगर आपने limited period paying term चुना है तो 10 साल से लेकर 25 साल तक कोई भी term चुन सकते हैं मतलब अगर 25 साल का term चुनते हैं और यहां PPT यानि premium paying term आप 6 साल का चुनते हैं तो आपको 6 साल तक premium जमा करना होगा और 6 plus 19 याई 6 साल आपने premium जमा करा है प्लस आपको 19 साल तक वेट करने के बाद 25 साल पूरे होने पर आपको maturity 25 साल के बाद आपको पूरा पैसा maturity मिल जाती है अब बात करते हैं loan सुविधा की single premium option में 3 महीने पूरे होने पर और limited period paying term option में 2 साल पूरे होने पर आप loan ले सकते हैं अगर आप बीच में ही policy को surrender कराना चाहते हैं तो आपको मैं बताना चाहूंगी कि single premium option में आप कभी भी अपनी policy को surrender करा सकते हैं और limited premium option में आप 2 साल के बाद कभी भी policy को surrender करा सकते हैं Surrender values बात पर निवर करती है कि policy कितने समय तक चली है इस policy में एक main point और है जिसे आपको समझना बहुत जरूरी है इस policy में को आप 2 तरीके से risk cover आपको मिलता है पहला है 7 time analyzed premium और दूसरा है 10 times analyzed premium जो दूसरा option है 10 times analyzed premium वाले में बड़ा risk cover है इसलिए इसमें premium को ज़्यादा होता है ये दोनों option आपको limited premium paying term में मिलते हैं single premium option में भी आपको 2 option मिलते हैं पहला है 1.25 times of single premium और जो दूसरा option है वो है 10 times of single premium आप जो option चुनते हैं उसी के हिसाब से आपका premium पड़ेगा ये friends एक्जामपल से समझते हैं ये है Mr. Ramesh इनकी उम्र है 30 साल और इनका एक बेटा है राजु जिसकी उम्र है 1 साल और रमेश जी ने राजु के लिए अमरिदबाल प्लान लिया है और यहाँ पे उन्होंने जो term लिया है यानि 20 साल लिया है 20 साल तक का इनका insurance प्लान चलेगा और सम एशड़ यहाँ 10 लाका है 10 लाका इनका insurance है सिंगल प्रीमियम का option लेते हैं और risk cover यहाँ पे 1.25 टाइम्स लिया है और इन्होंने जो total deposit किया है वो है 8,7,576 20 साल के बाद Mr. रमेश का बेटा जब 21 साल का हो जाएगा तो उन्हें मिलेगा basic sum assured प्लस guaranteed edition जो है 10 लाक प्लस 16 लाक यानि 26 लाक तो इतना पैसा उन्हें तब मिलेगा जब राजु की उमर 21 साल की हो जाएगी यहाँ एक main point हमने लिया है 1.25 टाइम्स रिस्क अवर जिसका मतलब है कि policy holder के अगर miss happening कोई हो जाती है उनके साथ तो उनकी family को sum assured का 1.25 टाइम्स रिटर्न मिलेगा यहाँ पर दूसरा example लेते हैं जिसमें Mr. Ramesh ने इस plan में term 20 साल लिया है sum assured 10 लाक है और single premium option में जो risk cover लिया है वो है 10 times का तो वहाँ इससे पहले वाली example में हमने risk cover 1.25 लिया था अब हम ले रहे हैं 10 times का risk cover तो यहाँ पर जो money deposit किया है Mr. Ramesh ने वो है 8,44,360 जो पहले वाली example से कुछ जादा है जब Mr. Ramesh के बेटे के उम्र 21 साल की हो जाएगी तो Mr. Ramesh के बेटे को यानि राजु को basic sum assured प्लस guaranteed addition मिलेगा 10 लाक प्लस 16 लाक प्लस 26 लाक यहाँ पे हमने risk cover लिया है वो 10 times लिया है यानि अगर कोई miss happening होती है तो family को sum assured का 10 times return मिल जाता है यहाँ पे अगर आपने दोनों example compare किये होंगे तो दोनों example में second वाले example का premium जादा है क्यूंकि यहाँ पे risk cover 10 times मिल रहा है next example की तरफ यहाँ पे इस वाले example को limited premium paying option लिया है हमने और sum assured है 10 लाक का और 5 साल का premium भरने का option लेते हैं यानि PPT premium paying term यहाँ पे 5 साल लिया गया है और risk cover है 10 times और Mr. Ramesh को जो deposit करना है वो करना है 2,7,537 रुपीज अब 5 साल तक Mr. Ramesh इसको जमा करेंगे हर साल तक और 20 साल के बाद उनके बच्चे को जो मिलेगा वो होगा basic sum assured plus guaranteed addition जो होगा 10 lakh plus 16 lakh यानि 26 lakh रुपीज यहाँ पर मैंने आपको पहले साल का premium लिया है जिससे में tax जादा होता है आपको बाकी के 4 सालों में कुछ कम premium ही पड़ेगा पहले साल में tax जादा होने की current premium थोड़ा माद बता दूं कि इस plan में minimum maturity age 18 साल की है और maximum maturity age 25 साल की है तो plan लेते समय आप डम इस तरह से लें कि maturity के समय बच्चे की उम 18 साल हो या 25 साल के बीच में हो आपको plan कैसा लगा आप हमें comment करके जरूर बताएं और insurance के नए-ने plan combination तता अन्य जानकारी के लिए आप हमारी website पे भ www.apna insurancewala.co.in Friends इस वीडियो को बनाने में बहुत सारा effort लगता है मेहनत लगती है तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो like और subscribe जरूर करिए insurance और savings related वीडियो और wallpaper पाने के लिए आप हमें telegram चैनल पर भी जरूर जुड़ें अपना insurance वाला जैसे आप लिखेंगे तो आपको हमारा telegram में भी आप हमें देखेंगे और वहां हमसे जुड़िये और कई reading material भी हम आपको provide कराएंगे Thank you for watching, please like, subscribe, share and press the bell icon और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए वीडियो को like और चैनल को subscribe करने के लिए आपका दिल से धन्यवाद